नवस्कार दोस्तों स्वागत यापका फार्मरोक्स के यूटूब एजिकोस्टन चनल में आज के ओड़े लेक्चर भी हम डिटेल में स्टेडि करेंगे कि ब्रेस साइस को किस तरह से हम बढ़ा सकते हैं कौन से ऐसे अलग-अलग तरीके यूज होते हैं ब्रेस साइस को इंक्रिस करने में और सीखेंगे ब्रेस एनलार्जमेंट के बारे में डिटेल में तो सुरू करते आज का लेक्चर और जानते हैं कि कौन से ऐसे अलग-अलग रिजन्स होते हैं कि जिसके करें ब्रेस साइस जो इंक्रिस नहीं होती कौन से ऐसे हम safe तरीके use कर सकते हैं कि जिससे आप breast के size जो है वो बढ़ा सकते हैं तो शुरू करते हैं आज का lecture और जानते हैं breast enlargement के बारे में तो ऐसे ही समझें कि आपको detail में सिखना है अलग-अलग बीमारियों के बारे में अलग-अलग medical conditions के बारे में दावायों के बारे में उनके use के बारे में तो आप medicine course को join कर सकते हैं तो ये course join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारे mobile application को download कर सकते हैं लिंक आपको description box में मिल जाएगी तो आता है topic पे और समझते हैं breast enlargement के बारे में तो उससे पहले में आपको breast के बारे में कुछ बता दू कि breast का जो main काम होता है कि जो lactation period होता है उसके दरान milk production करने का और उसको secret करने का जो वो काम होता है उसके लिए अलग-अलग glands present होती है breast के अंदर तो यहाँ पे जो आप diagram के अंदर देख रहे हैं तो उसके milk को तयार करने में जो वो help करती है और यह milk duct होती है कि जो nipples के साथ जो वो connected होती है कि जो milk को secret करने में जो वो मदद करती है उसके अलावा जो part आप देख रहे हैं कि जो yellow color का जो पूरा बो आग आप देख रहे हैं वो खासकर fat होता है तो breast की साइस होती है वो mainly depend करती है कि उसके अदर कितने amount पो dek जो है वो present है बाकि जो उसका primary जो structure होता है मिल्क प्रॉड़क्शन के लिए जो glands होती है उसका होते है तो अलग-अलग आप उसके अंदर glands देख यो तो fat होता है fat के लिए अलग-अलग tissue जाई होती है, glandular tissues होती है, connective tissue, milk production के लिए lobules होती है, ducts होती है, और lymph node और ligaments वगरा उसके अंदर present होती है, तो यहाँ पर जो आप एक structure देख रहे हैं, कि यह diagram के अंदर यह पूरा red color का बाग देख रहे हैं, तो वो जो पूरा एक portion है, कि जिसको हम imagine कर सकते हैं, कि इस तरह से जो grabs होती है, उसका समानलो बंच है, उस तरह का यह पूरा एक बाग होता है, तो यह जो anatomy जो breast के अंदर होती है, उसका main काम होता है, milk को produce करना, और उसको secret करना कि जब भी lactation का period होता है, तो उसके लावा जो भी बाग आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो वो होता है, fat का होत होता है, और उसकी size जो बढ़ सकती है, कम हो सकती है, depend on कि आपके सिर में fat कितना बढ़ रहा है, या फिर fat कितना कम हो रहा है, तो वो body weight के साथ भी include होता है, कि मानलो आपका body weight अचानक से कम हो जाता है, तो भी breast size जो बढ़ सकती है, और body weight समझे कि अचानक से बढ़ता है, त breast की जो tissues होती है वहाँ पे तो उसके करण भी उसकी size जो बढ़ सकती है तो अब बात करते हैं कि कौन से ऐसे अलग-अलग reasons है कि जिसके करण breast की size जो increase नहीं होती है या फिर breast की size आपको small feel होती है तो सबसे पहला एक reason होता है जीनेडिक मनलब की जो genes होते है वो parents के थ्रू मिलते है आपको तो समझे के parents में भी या फिर आपके family history में जो महिला आए है ladies उनके में भी यह same problem है तो वो आगे भी आ सकती है तो यह जीनेडिक factor बनता है small breast के लिए फिर दूसरा एक reason हम देखे तो suddenly आपका वज़न जे वो कम फिर जो body mass index के हम बात करेगे कि आपका BMI normal है तो चलो ठीक है पर normal से नीचे जा रहा है कि आप underweight में जा रहा है जितने ही आपकी height के according to जो आपका वज़न होना चाहिए वो काफी ज्यादा कम है जिसको हम underweight कहते है या फिर उससे भी नीचे आता है तो severe thinness के condition के जिसको हम कह use हो सकती है एक और reason देखें तो जैसे मैंने आपको बताया कि आपका BMI समझो कि severe thinness में है 16 से कम है तो भी ये condition produce हो सकती है moderate thinness में है या फिर normal से नीचे आपका BMI है फिर एक reason यह है कि जो puberty का जो phase होता है कि जब से first time period सुरू होते है कि जिसको हम मिनार की कहते है तो उसके ब होता है तो उस दोरान जो जितना estrogen secret होना चाहिए वह समझे कि proper estrogen नहीं बन रहा या फिर जो जिसको एक reason बनता है small breast के लिए फिर mal nutrition की जो हम बात करते कि आपको proper nutrition ही नहीं मिला because वहाँ पे जो जिसे मैंने आपको anatomy उसकी दिखाए तो जो fat है तो fat समझे कि proper जमा नहीं होता तो fat जमा नहीं होने का एक reason यह भी हो सकता है कि आपको proper nutrition नहीं मिल रहा कि because जो breast की tissues होगरा होती है glands जो होती है उनको development के लिए proper nutrition की जरूरत होती है पोसक तत्वों की जरूरत होती है पर आपको proper nutrition नहीं मिल रहा तो nutrition ना मिलने के करण भी यह problem जो हो सकती है तो एक important fact यह आपको मैं सबसे बहले समझा दू आगे treatment के तरीके समझने से पहले तो जो breast की size होती है उससे breast feeding के उपर कुछ भी असर नहीं पड़ता breast की size कितनी भी है छोटी भी है या फिर large size है कोई तो milk production के उपर कुछ भी फरक नहीं पड़ता mainly जो है कि सिर्फ breast enlargement को इसी लिए करवाता है कि जो physical attractiveness जो वो produce करनी है तो उसी के लिए जो ये अलग-अलग तरीके use किये जाते है तो treatment में सबसे पहला हम बात करेंगे कि जो nutrition की बात करनी कि आपको nutrition नहीं मिल रहा है breast tissue के development के लिए तो वो nutrition आपको कहा से मिलेगे तो सबसे पहला nutrition का source रहे कि आपके लिए green leafy vegetables मतलब कि जो हरे पत्ते वाले जो सबजिया होती है अलग-अलग वो आपको खाने में include करनी चाहिए कि आप week में एक बार या फिर week में दो बार at least इस तरह की सबजिया include करते हैं आपके diet के अंदर फिर इसी के साथ आपको balanced diet अच्छे से लेना है कि जिसके अंदर आप consume कर सकते हैं अलग-अलग soya product मतलब की जो soya bean जो हम कहते हैं उसके related जो अलग-अलग products होती है जैसे कि आप यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप soya bean include कर सकते है diet के अंदर soya milk आता है soya bean का जो floor आता है जो इसका जो आटा होता है वो आप यू include कर सकते है diet के अंदर फिर तीसरा एक है important diet के अंदर include करना वो है अलग-अलग dairy products जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप milk वगरा अच्छे से consume कर सकते है regularly फिर उसकी जो अलग-अलग products हो देखला है कि आप cheese ले सकते है पनीर ले सकते है योगर्ट वगरा का आप यू development होने लगता है फिर यहाँ एक important है कि जो फैनु ग्रीक जो हम कहते हैं कि जिसको हम हिंदी में simple मैथी के बीच कहते है कि जो मैथी होती है वो हम यूज करते है अलग-अलग diet के अंदर तो वह आपको include करना चाहिए आपके खाने-पिने के अंदर कि जिससे भी यह problem जो ही black seed केते हैं तो जैसे हमारा एक tradition है कि आप खाना खाने के बाद कई बार मुखवास वगेरा यूज करते हैं तो उसमें आप यह include कर सकते हैं regularly उसी के लावा जो soft होती है कि जिसको final seed केते हैं वो भी आप यूज कर सकते हैं या फिर किसी भी टाइप उसको जो ही आप यूज कर चाहिए ड्राइफ रूट्स के अंदर जो भी आपको अलग-अलग पसंद हो जैसे आप आलमंड वगेरा देख सकते हैं फिर काजु वगेरा है बादाम है पिस्ता है वगेरा जो आप यूज कर सकते हैं फिर आगे बाद आती है कि आपको डाइट में पापाया भी यूज कर कर सकते हैं तो हम उसमें प्रॉपर नेजरल रेमेडिस की बात करेंगे तो जो फैन उग्रिक होता है कि जैसे हमने भी मैथी की बात करें तो आप खाने में भी यूज कर सकते हैं सादो जाद उसका ओईल आता है तो वो आईल से अच्छे से जो हो मसाज करना होता है तो उससे कि आप मैथी का जो तेल है वो और ये आलमंड ओल दोनों को मिक्स करके भी अच्छे से मसाज कर सकते हैं उसके लिए आप कौर्ड लिवर ओईल का भी यहाँ पर अच्छा ओप्सन बनता है फिर देखे तो ओलीव ओईल से भी आप मसाज कर सकते हैं अच्छे से उसके लावा दूसरे एक ओप्सन बनता है सतावरीक का जो ओईल आता है वो आप खास इंक्लूड कर सकते कि जिससे ब्रेस्ट इस्यूज जो अच्छे से ड्यावलप होती है फिर आगे बात करें पेस्ट की तो जो मसूर की जो दाल होती है उसकी पेस्ट बने जाती है कि मसूर की जो दाल होती है उसको अच्छे से भीगो कर रहा जाता है और फिर उसकी इस तरह से एक फाइन पेस्ट तयार की जाती है और ये फाइन पेस्ट को ब्रेस्ट के उपर जो वो लगाना होता है और ये paste हम जो कि अच्छे से dry हो जाती है, उसके बाद जो उसको wash करना होता है, तो ये भी एक natural remedies बनती है, breath size को increase करने के लिए हैं, फिर आप दूसरे options हम देखें, कि सबसे पहले हमने diet के बाद की, फिर massage के बाद की, उसी के साथ साथ जरूरी है exercise का, yoga वगर है, तो यहाप यह हम अलग-अलग options देखते हैं, योगा के, जैसे कि गोव मुख आसन का option बनता है, बालासन का आपके पास option बनता है, चक्रासन है, भुजंग आसन है, उसके अलावा आप देखें तो dolphin पोस वगरा है, तो यह जो अलग-अलग योग और उसके आसन्स वगरा है, उसके वीडिय आपको अलग-अलग sides के उपर, मिल जाएंगे कि वो भी आप use कर सकते हैं, specially, फिर अगर इससे ठीक नहीं हो, तो surgery का option बनता है, पर हम यहाँ पर surgery का option प्रमोट नहीं करेंगे, because surgery का option जो है, वो काफी painful भी बनता है कही बार, as well as उसके बहुत सारे side effects भी है, कि जिससे हम specially advice य करेंगे आपको, कि कभी भी आपको surgery जो यह नहीं करवानी चाहिए, because उसके बहुत सारे side effects है, कि जैसे भी सबसे पहली हम side effects देखे, तो breast में pain हो सकता है, उसके गरण, infection भी हो सकता है, फिर जो nipples और breast की जो sensor सनोते हैं, उसमें जो वो असर आ सकती है, वो कम हो सकती है, फिर की जो position होती है, वो change होती जाती है, जिसके करण आपको uncomfortable के बार फिल होता है, implant का leakage होना, या फिर उसका rupture होना, ये एक problem हो सकता है, कि जिसके करण आपके breast areas के अंदर infection हो सकता है, और scared tissues का development भी हो सकता है, तो इसके करण क्या होता है, कि काफी ज़्याद आगे जाके आपके life में complications हो सकते, तो ये option जो आपको कभी भी जो चूज नहीं करना है, जैसे हमने जो natural remedies के बात की, as well as जो अलग-अलग yogasans के हमने बात की, वो आपको खासकर use करने चाहिए, फिर आगे एक advice ये है, कि आपके जो पैसे हैं, वो आपको अलग-अलग ऐसे products, कि जो हम कई बार internet प उसकर लो, वो यूस कर लो, पर वो आपको कभी भी उसने कर, बिकॉज ये products जो खासकर कैसी होती है, फैक होती है, तो आपके जो time है, as well as आपके पैसे, वो कभी भी waste नहीं करने चाहिए, इस तरह के product की जो claim करती है, और ये जो claim होता है, वो false claim होता है, कभी भी ये चीजे जो यह असरदारग नहीं होती जो हमने बात की natural remedies की वो ही आपको करना होता है और आपको साथ हो साथ patience भी रखना होता है because कि ए ऐसा नहीं है कि कुछ दिनों में ही यह problem जो यह या फिर यह condition है वो change हो जाए आपको थोड़ा wait करना होता है और यह natural तरीके उने से वो time भी लेते हैं फिर main यह बात है कि जैसे मैंने आपको समझे कि only use the natural remedies कि जो हमने यहाँ पर यह video के अंदर discuss की बेक। उसके लावा जो भी आपको ऐसे तरीके use करोंगे तो उससे साथ आपको side effects भगरा भी हो सकते हैं तो ऐसे समझे कि आपको detail में सीखना है अलग अलग बीमारियों के बारे में दवायों के बारे में medical conditions के बारे में तो आप medicine course को जोइन कर सकते हैं फार्मा रोक्स के अब उपर तो यह course जोइन करने के लाप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं link आपको description box में मिल जाएगी so good luck and all the best